जब कोई अपना ऐसे फेवरेट वाला मग टूट जाता है ना तो हमको सबसे पहले क्या समझ में आता है कि हम इसका प्लांटर बना लें। तो हम प्लांटर बना लेते हैं, लेकिन जब ऐसे ही मग में लगा लेते हैं तो फिर बहुत ज़्यादा उसका एस्थेटिक नहीं अच्छा लगता है वो। तो मैंने क्या किया, मैंने अपने जितने भी टूटे कप्स थे, मग्स थे और कुछ प्लास्टिक वाले planters भी, उनको बिल्कुल एक नया रूप दे दिया है। तो देखिए क्या था और मैंने क्या से क्या बना दिया। तो सारी ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी आज। और आपको ड्राइंग आती है, नहीं आती है, आपको जियोमेट्रिकल डिज़ाइन पसंद है या आपको फ्लोरल पैटर्न पसंद है, सारा कुछ बताऊँगी। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। मैं हूँ Seema और ये है the one stop channel for anything and everything. इसका नाम है लव you zindagi with Seema. और हाँ, ये कोई हम लाल पीले इमोजी वाले प्लांटर नहीं बनाने जा रहे हैं, बहुत ही क्लासिक लुक वाले, सोफिस्टिकेटेड दिखने वाले सुंदर प्लांटर बनाने जा रहे हैं।
तो ये देखिए, प्लास्टिक, सिरामिक और मिट्टी तीनों में ही हम ये काम कर सकते हैं। तो ये देखिए मिट्टी का है और ये मग है टूटा हुआ सिरामिक का, तो ये हम तीनों में ही कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें करना क्या होगा, एक तो सबसे पहले धो के साफ़ कर लीजिए। और ये मैंने लिया है सिंथेटिक इनामल पेंट। तो और हाँ, कुछ भी करने से पहले जैसे मैंने एक बार आपके साथ शेयर किया हुआ है, इसमें होल ज़रूर कर लीजिएगा, नहीं तो प्लांट्स हमारे सड़ जा सकते हैं रूट रॉट की वजह से। अब हम इसको पेंट करना शुरू करेंगे। पेंट हमको डाइल्यूट नहीं करना है, डायरेक्ट ऐसे ही पेंट करेंगे तो हमको एक कोट में ही काम चल जाएगा। अगर हम पतला कर देंगे डाइल्यूट तो फिर हमको शायद दो बार करना पड़े। और इसी तरह से जो मिट्टी का प्लांटर है उसमें तो बहुत ही आसानी से ये इनामल पेंट पेंट हो जाता है। और अगर आपके गमले में पौधा लगा हुआ है तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है, तब भी आप पेंट कर सकते हैं बहुत ईजिली, कोई नुकसान नहीं होगा आपके पौधों को। और ये देखिए इतने सारे प्लांटर और मग्स को मैंने पेंट कर लिया है और इनको सूखने के लिए रख दिया है। कम से कम आठ दस घंटे तो सूखना ही है, बेटर है नेक्स्ट डे आप इस पर काम शुरू करिए। और देखिए ये सूख गया है और इसमें अगर थोड़ा-थोड़ा कहीं अंदर से दिख भी रहा है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि हम इसमें अभी आगे काम करने वाले हैं। और पैटर्न हम कैसा भी बनाएं लेकिन हमको एक ऊपर नीचे बॉर्डर जैसा तो देना ही पड़ेगा, तो वो सीधी लाइन बने उसके लिए एक तरीका बता रही हूँ आपको। जितनी हाइट पे आपको करना है उतना हाइट पे रख पेन रखिए और बस मग को घुमाते जाइए। और इसी तरह से देखिए ये ऊपर इस हाइट का मेरे पास कुछ था नहीं तो मैंने इसको एडजस्ट करके हाइट कर लिया है। और पेन स्टेबल रहेगा और मग या प्लांटर जो भी है उसको घुमाएंगे तो ये हमारा इस तरह से बॉर्डर बन जाएगा ऊपर नीचे। थोड़ी बहुत भी आपको ड्राइंग आती है तो आप इस तरह से फ्लावर बना लीजिए। ये हम पतला वाला जो मार्कर पेन होता है उससे बनाएंगे। और देखिए इस तरह से ऊपर नीचे करके बना लीजिए, बहुत आसानी से बन जाते हैं ये, कोई दिक्कत नहीं है किसी कोई भी, क्योंकि ये जो हम बना रहे हैं ये एक फोक आर्ट है तो इसमें कुछ इतना प्रिसाइज होने की ज़रूरत नहीं है कि बिल्कुल बराबर से बने। तो इस तरह से देखिए चारों तरफ बना के ये हमारा पूरा एक ये स्केच तैयार हो गया इसका।
अब जो नीचे हमने मार्जिन छोड़ा था उसमें इस तरह से जिगजैग करके ऐसे जैसे छोटा बर्फ़ी जैसा होता है ना, या छोटा पहाड़ जैसा आप समझ लो, उस तरह से हम बना लेंगे। ये सारा काम हम पतले वाले मार्कर पेन से करेंगे तो हो जाएगा। इसी तरह से ऊपर भी मैंने एक लाइन और खींच ली थी और इसमें भी इसी तरह से ऐसे छोटे छोटे ट्रायंगल हम ड्रॉ कर लेंगे। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक समझ रहे हैं, इसको हम जयपुर की जो blue pottery होती है उसका रूप देने वाले हैं। तो इसको कलर करने के लिए मैंने ये एक्रेलिक कलर लिया है अल्ट्रा मरीन शेड का, और इसको अब हम कलर करना शुरू करेंगे। पतला ब्रश लीजिए और इस तरह से फ्लावर के अंदर कलर कर लीजिए। और जो ये कलर लेंगे इसमें भी हम पानी नहीं ऐड करेंगे, इसको डायरेक्ट कंसनट्रेटेड जो बॉटल में रहता है उससे ही कलर करेंगे। नहीं तो अगर पतला कर लेंगे तो वो बहने लगेगा, ड्रिप होने लगेगा, तो फिर वो फिर हमारा पैटर्न ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए, ये जितना पैटर्न हमने ड्रॉ किया था मैंने, वो पूरा मैंने इसको ब्लू कर लिया है। अब हम इसमें ऊपर की तरफ जो पैटर्न बनाया है हमने उसको कलर करेंगे। तो बस जहाँ जहाँ आपकी मर्ज़ी आए वहाँ वहाँ आप कलर करते जाइए और आगे बढ़ते जाइए। तो ये देखिए पूरा कंप्लीट हो गया है मेरा। ये लग रहा है ना बिल्कुल जयपुर वाला blue pottery रेडीमेड जैसा जो आया है। लेकिन अभी हमको इसमें थोड़ा काम और करना है। ये अभी थोड़ा सा जैसे फैल छूटा छूटा सा लग रहा है कुछ, तो इसमें हम ब्लू कलर ही लेके छोटे छोटे ऐसे गोले जैसे बना देंगे तो हमारा ये थोड़ा सा फिल्ड लगने लगेगा। और बहुत मेहनत तो देखिए कुछ है ही नहीं इसमें, आराम से बस होता जा रहा है। ये तो एक तरीका हुआ है, लेकिन अभी आगे बहुत से मेथड्स हैं जिससे आप इसको बिल्कुल अलग-अलग तरह से रूप दे सकते हैं। और फिनिशिंग के लिए क्या करेंगे कि पतला ब्रश चलाना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए पतला ब्रश से हम ब्लैक कलर से नहीं करेंगे। इसके लिए हम एक मोटा मार्कर ले लेंगे, परमानेंट मार्कर, और उससे सारी आउटलाइन कर लेंगे तो ये हमारा बढ़िया फिनिश जैसा लुक आ जाएगा। तो ये देखिए, ये हमारा फाइनल लुक हो चुका है और इसमें मैंने प्लांट भी लगा दिया है।
तो ये तो हो गया एक मेथड जिसमें कि अगर आप थोड़ी बहुत ड्राइंग कर लेते हैं तो उसके हिसाब से, लेकिन अगर आप इतना ड्राइंग नहीं करना चाहते हैं इतना भी, लेकिन पैटर्न बहुत खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करें ये बताती हूँ मैं आपको।
क्रोम ब्राउज़र में आप टाइप करिए Jaipur blue pottery designs और आपके पास ढेरों डिज़ाइंस आ जाएंगे। जो पैटर्न आपको अच्छा लगे उसको आप सिलेक्ट करिए और उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसके बाद उसको हम जूम कर लेंगे। ये देखिए, ये मुझे पसंद आया पैटर्न, तो इसका मैंने स्क्रीनशॉट ले लूँगी मैं। और ये सिर्फ हमें फ्लावर ही चाहिए, कोई बहुत सारा पूरा पैटर्न नहीं हम इतना चाहिए। और हमने ये स्क्रीनशॉट ले लिया। अब इसको गैलरी में जाके जूम करके एक बार फिर से कर लेंगे।
और ये देखिए ट्रेसिंग पेपर लेके इसके ऊपर मार्कर से ये मैंने कर लिया ये।
मैंने स्केच।
हाँ एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो भी आप पैटर्न ले रहे हैं वो कॉपीराइट का नहीं होए, ये आप ध्यान रखिएगा। और इसको देखिए मैंने ये पेपर पे कट कट कर लिया है और इसी तरह से एक छोटा जूम करके भी मैंने पैटर्न काट लिया था। तो अब ये फ्लावर का पैटर्न हमारे पास आ गया है। इसको हम कप के ऊपर ऊपर नीचे मार्जिन जैसा हमने पहले बनाया था उसी तरह से बनाते हुए और ये रख, जो हमने पेपर काटा इसको एज टेम्पलेट यूज़ करते हुए और हम फ्लावर बना लेंगे अपना। और ये मैं सिंपल ज़्यादा बना रही हूँ तो इसलिए बस छोटी स्टेम और बड़ी स्टेम के साथ में इस तरह से बना लिया मैंने और ये चारों तरफ बन गया। तो देखिए ये इतना खूबसूरत सा पैटर्न हमारा तैयार हो गया ये। अब हम इसमें कलर फिल करना शुरू करेंगे। तो देखिए जैसे पहले मैंने आपको बताया था कि हमने फ्लावर कलर किया था और बैकग्राउंड उसका छोड़ दिया था। अब इसमें हम इसका उल्टा करेंगे कि हमने ये बैकग्राउंड को ब्लू कलर कर दिया है और फ्लावर जो है उसको हम वाइट ही छोड़ देंगे। तो ये पूरा बैकग्राउंड कलर हो गया। तो ये देखिए ये इस तरह से blue pottery बिल्कुल हमारा रेडी होने लगी। अब हम इसमें भी एक और वेरिएशन कर सकते हैं कि हम ये जो फ्लावर्स हैं इनको हम कलर कर सकते हैं। तो इसको कलर करने के लिए मैंने रेड और येलो कलर लिया है। ये लेमन येलो कलर है और उसके बाद क्रिम्सन रेड कलर। तो अल्टरनेट करके ऐसे फ्लावर को हम कलर कर लेंगे। कलर आप अपने मनपसंद का कोई भी कर सकते हैं बस, लेकिन blue pottery में ख़ास बात ये होती है कि इसमें जो नेचुरल कलर्स होते हैं वही यूज़ किए जाते हैं, प्राइमरी कलर कहते हैं ना जिसे। और बस मार्कर से इसकी आउटलाइन कर लीजिए और बढ़िया देखिए फिनिश तैयार हो जाएगा। और अगर आपको फ्लोरल पैटर्न नहीं चाहिए, आप थोड़ा ज्योमेट्रिकल डिज़ाइन चाहते हैं तो उसके लिए भी तरीका है। पेपर को फोल्ड करके इस तरह से पैटर्न काटा था और ये देखिए इस तरह से शेप बन गई है और इसको रख के और इसी तरह से प्लांटर के चारों तरफ हमने ये बना लिया और थोड़ा सा डिटेलिंग कर ली बहुत आसानी से। और बस देखिए कितना खूबसूरत हमारा ज्योमेट्रिकल का पैटर्न तैयार हो गया। और इसी तरह से ये भी देखिए बहुत आसानी से बन जाता है ये। बस अपना क्रिएटिव माइंड यूज़ करिए और बनाइए मज़ेदार पैटर्न्स। और भी ज़्यादा आसान काम आपको अगर करना है तो बस ऊपर नीचे बॉर्डर जैसे बनाया था वैसे बना लीजिए। और ये जो फोम ब्रश होते हैं इसमें कलर करके और बस इस तरह से डैप डैप करिए तो कुछ पैटर्न तो जैसे इस तरह से आ जाता है। तो आप ये लाइट कलर चाहे तो आप ये लाइट कलर इस तरह से कर सकते हैं पूरे में। और अगर आपको ये पूरा फिल करना है, डार्क करना है तो इसी पे आप एक कोट और कर दीजिए तो ये डार्क हो जाएगा बढ़िया। और बस जैसे पहले जिगजैग लाइन बना के ऐसे ट्रायंगल्स बनाए थे, ये ऊपर नीचे बॉर्डर पे बना लिया और रेडी हो गया। और फोम ब्रश से आप और डिज़ाइन कर सकते हैं कि बस इस तरह से ऐसे राउंड्स बना दीजिए, तो बड़े से राउंड बना दीजिए फोम से, और जो इसका बैक होता है उससे हम और छोटे डिज़ाइन जो होते हैं वो इसमें छोटे राउंड्स बना दे सकते हैं। और कुछ ऊपर बॉर्डर ऐसे ये बनाया और नीचे भी फिल कर दिया तो बढ़िया पैटर्न तैयार हो गया देखिए। और पैटर्न आप बना सकते हैं कि केवल ऐसे फ्लावर्स बना दीजिए और कलर कर दीजिए।
और ये एक बड़ा अच्छा कूल सा पैटर्न बनता है, ऐसे जिगजैग जैसी लाइन बना ली और अल्टरनेट को ऐसे कलर कर लिया। और अगर आप किसी टी कप को प्लांटर जैसा बना रहे हैं जो कि वाइट कलर का है तो उस पर वाइट इनामल पेंट करने की ज़रूरत नहीं है। बस जो पैटर्न है वहाँ पे आप येलो कलर, जो लेमन येलो कलर है उससे पेंट कर दीजिए और नीचे वही पैटर्न बना दीजिए फ्लावर और लीव्स का, तो बढ़िया देखिए बन गया हमारा ये। तो मैंने तो अपने घर के जितने भी टूटे मग्स थे और पुराने प्लास्टिक के प्लांटर और मटकी और यहाँ तक कि कुल्हड़ भी चाय पीने वाले, सबको बिल्कुल बढ़िया नया रूप दे दिया है। बस कहीं पे वाइट छोड़ दिया, कहीं पे ब्लू कर दिया और वाइट पे किसी में पेंट कर दिया और तो बहुत खूबसूरत सा बिल्कुल ये एक कलेक्शन मेरा blue pottery का तैयार हो गया, जो कि बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से बना है। और इतने सारे पेंट करने में मुझे सिर्फ एक बॉटल ब्लू कलर लगा है, जो कि केवल ट्वेंटी रुपीज़ का आता है। तो इतने सारे पैटर्न्स में कोई ना कोई पैटर्न तो आपको भी ज़रूर पसंद आया होगा, तो बनाइएगा ज़रूर और शेयर करिएगा अपना एक्सपीरियंस कैसा लगा आपको। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and please do subscribe to my channel.